Hello everyone, my name is Karan Singh and welcome to my YouTube channel InvestIQ. So guys, आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ जो अगर आप इन्वेस्टर है और अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपके लिए बहुत ही एक अच्छा फार्मूला है बेसिकली अगर आप लॉन्ग टर्म में वेल्थ एक्यूमुलेट करना चाहते हैं। सो, मैं आपको एक एक्सेल शीट पे ले जाऊंगा जहाँ पे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से अगर आप देखेंगे यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें बना रखी है जिसको मैं अभी आपको समझाने वाला हूँ। अगर आप यहाँ देखेंगे यहाँ पे मैंने मंथली salary ले रखा है एंड एनुअल salary ले रखा है। सो, ये उनके लिए वीडियो बहुत अच्छी है जो बहुत ही कम salary जिनको मिलती है, जो एज अ फ्रेशर अभी स्टार्ट जो रिसेंटली स्टार्ट किया है जॉब करना। क्योंकि अगर आप यहाँ देखेंगे तो मैंने उनकी मंथली salary जो है ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पे जो है वो ले रखा है। क्योंकि मैंने बहुत सी ऐसी वीडियोस देखी है जो वीडियो बनाते हैं जिसमें बोलते हैं कि अगर आप टेन थाउजेंड इन्वेस्ट करेंगे या आप ट्वेंटी थाउजेंड इन्वेस्ट करेंगे, बट ये वीडियो उनके लिए बहुत अच्छा है जिनकी बेसिक salary भी है और वो किस तरीके से इन्वेस्ट करके जो है लॉन्ग टर्म में वेल्थ को बहुत अच्छे तरीके से एक्यूमुलेट कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं मैंने एनुअल salary ली है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, यहाँ पे मैंने थ्री लैक्स ले रखे हैं, मैंने फोर लैक्स ले रखे हैं, मैंने फोर लैक्स फिफ्टी थाउजेंड ले रखा है एंड सो ऑन। मैं अगर आपको ये आप एक्सेल शीट देखेंगे इसमें आपको ये दिखेगा कि यहाँ पे मैंने फिक्स थर्टी परसेंट ले रखा है। ये फिक्स थर्टी परसेंट जो है ये आपका salary अमाउंट का है। अगर आप ये मंथली इन्वेस्ट करते हैं which comes out to be six thousand two fifty rupees, अगर आप मंथली इन्वेस्ट करते हैं तो भी आपके पास जो है वो fourteen thousand five eighty three जो है अमाउंट बचेगा। उसके बाद आप, मैं कहता हूँ आपके मंथली एक्सपेंसेस होते हैं, किसी का ईएमआई होता है, किसी को रेस्टोरेंट जाना होता है या फिर किसी को क्लब जाना होता है, मूवी जाना होता है। सो उसके लिए भी अगर आप मंथली एक्सपेंसेस जो है अपने साइड करेंगे फिफ्टी परसेंट तो भी आपके पास फोर्टीन थाउजेंड फाइव एटी थ्री का जो है वो फिफ्टी परसेंट निकल कर आता है seven thousand two hundred ninety two rupees. And rest आपका जो बचता है वो आप एक एज अ इमरजेंसी फंड जो है वो उसको साइड में अपने सेविंग अकाउंट में जो भी आपके बैंक में अकाउंट है वहाँ पे आप उसे सेव कर सकते हैं, क्योंकि इमरजेंसी कभी भी आ सकती है। सो उसके लिए भी आपको सेव करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब आप मुझे बोलेंगे कि हमारा फिफ्टी परसेंट एक्सपेंसेस तो नहीं होता है, हमारा सेवेंटी परसेंट एक्सपेंसेस आते हैं, हमारे एट्टी परसेंट एक्सपेंसेस आते हैं। तो हमेशा एक चीज़ याद रखिए, अगर आपको लॉन्ग टर्म में वेल्थ एक्यूमुलेट करनी है उसके लिए आपको फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा अपने एक्सपेंसेस नहीं करने पड़ेंगे और मे-, जो मेजर पोर्शन है अपनी salary का उसे आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। आप थर्टी परसेंट कर सकते हैं, जिनको फोर्टी परसेंट करना है वो बहुत ही अच्छा है, वो फोर्टी परसेंट कर सकते हैं, और जिनको फिफ्टी परसेंट करना है वो फिफ्टी परसेंट जो है अपना मंथली इन्वेस्ट कर सकते हैं। सो जितना बड़ा फिगर होगा उतना ही ज़्यादा जो वेल्थ होगा आपका उतना एक्यूमुलेट होगा और टाइम पीरियड भी थोड़ा सा कम लगेगा। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि आपको इन्वेस्ट कहाँ करना है। ये एक शीट है जहाँ पे मैंने निफ्टी के रिटर्न्स निकाल रखे हैं सारे। आप देखेंगे टू थाउजेंड से लेके मैंने यहाँ पे पूरा, अ, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक मैंने पूरा रिटर्न्स जो है निफ्टी के वो निकाल रखे हैं। 2000 में अगर आप देखेंगे निफ्टी ने नेगेटिव में रिटर्न दिया था which is minus fourteen percent, then sixteen percent, then three percent, seventy two percent, eleven percent and आप नीचे देख सकते हैं कि thirty six, forty, fifty five, minus fifty two. ये है कि मैं अगर इन सबको, इन सब का एवरेज निकालता हूँ तो ये आता है fifteen point four three percent. तो अगर आप निफ्टी के ई टी एफ्स आते हैं बहुत सारे, जो मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो पे प्रॉपर तरीके से ये बताऊंगा कि 15% आप रिटर्न कहाँ कहाँ पे, कौन से कौन से स्टॉक पे या फिर कौन से ई टी एफ पे ईजिली अर्न कर सकते हैं, उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। सो अगर आप बेसिकली आप ये लगा के चलिए, अगर आप ई टी एफ पे भी इन्वेस्ट करते हैं निफ्टी के ई टी एफ पे, तो भी आपको जो है 15% रिटर्न ईजिली मिलता है। उस हिसाब से अगर आप इन्वेस्ट भी करते हैं मंथली, तो मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो किस तरीके से आपका जो है लॉन्ग टर्म में वेल्थ जो है वो एक्यूमुलेट होता है। तो ये एक मैंने एक्सेल पे बना रखा है जिसमें आपका सारा नंबर ऑफ़ ईयर्स है, टोटल investment अमाउंट है, और 15% अगर हम एज्यूम करके चलते हैं, बहुत ही बेसिक है Stockmarket में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ईजिली 15% लॉन्ग टर्म में आपको मिल जाता है। अगर आप शॉर्ट टर्म की बात करेंगे तो मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होती है, शॉर्ट टर्म में आपको कहीं नहीं मिल सकता 15%। अगर आप बहुत ही एक्सपीरियंस है तो आप फिफ्टी पर, 15% ईजिली आप निकाल सकते हैं। अदरवाइज़ किसी साल में आपको 15 नहीं मिलेगा, किसी में नेगेटिव रिटर्न होंगे, जैसे मैंने आपको एक्सेल शीट में दिखाया है पीछे। आप बस लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट कीजिए अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है Stockmarket में। तो अगर आप ये देखेंगे, मैंने यहाँ पे 10,000 ले रखा है, सो मैं ये फिगर को कम कर देता हूँ, मैं यहाँ पे 6,950 कर देता हूँ। अगर आप देखेंगे यहाँ पे ये चेंज हुआ है वैल्यू, एंड अब मैं इसको पूरा कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। तो आपका जो अमाउंट है, अगर आप मंथली 6,950 इन्वेस्ट करते हैं 12 मंथ के लिए, तो आपका जो एनुअल में आपने जो इन्वेस्ट किया है वो है eight eighty three thousand four hundred rupees. And ऐसी अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो सेकेंड ईयर में आपका होता है one lakh sixty six thousand eight hundred, and आपका 25 ईयर्स में इन्वेस्टेड अमाउंट जो निकल कर आता है वो निकल कर आएगा twenty lakhs eighty five thousand. अगर हम 15% जो बहुत ही नॉर्मल रिटर्न होता है Stockmarket में, अगर हम वो एज्यूम करके चलते हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक फॉर्मूला लगा रखा है, तो आपको स्टिल आप देखेंगे तो आपको एक बहुत ही अच्छा 25 ईयर्स तक जो है अगर ये इन्वेस्ट करते रहे तो आपको ईजिली जो है two crore thirty nine lakh seven thousand seven fifty जो है वो एक अमाउंट बनता है 25 ईयर्स में 15% रिटर्न अगर हम लेके चलते हैं। अब आप बोलेंगे 25 ईयर्स तक जीता कौन है? सो, आप वीडियो अभी देख रहे हैं, आप 30 ईयर्स के हो गए, कुछ आप 25 ईयर्स के हो गए, तो अभी भी आपने 25 ईयर्स काट ली है बिना investment के। अब आप सोचेंगे नेक्स्ट 25 ईयर्स शायद हम रहे ना रहे, सो ऐसा नहीं होता।
आपको नहीं पता आप रहोगे और नहीं भी रहोगे तो भी आपको इन्वेस्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो अगर आप रहे तो एटलीस्ट आप बहुत ही अच्छे से रिटायर हो सकते हैं। तो इसी तरीके से आप अपनी सेविंग्स को, अपने जो सैलरीज है मंथली सैलरी को थोड़ा सा डाइवर्सिफाई कर सकते हैं एंड then उसके बाद उसमें से जो भी आपको एक अमाउंट निकालना है, जैसे थर्टी परसेंट हो गया, फिफ्टी परसेंट हो गया मंथली एक्सपेंसेस के लिए, वो निकाल के आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching this video. अगर आप ऐसी और वीडियो चाहते हैं तो please do comment and subscribe to my channel. Thank you so much.